चलिए, तो उम्मीद करता हूँ कि आपने Part 1 देख के ही ये Part 2 video देख रहे होंगे। नहीं देखा है तो फिर से कहना चाहूँगा, इस वीडियो के लिंक में डिस्क्रिप्शन में दिया आ, का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ऊपर आई बटन में भी है, तो आप निश्चित रूप से देख लें। आ, अपने चैनल के बारे में सारा डिटेल में बता चुका हूँ, इसलिए आपका टाइम नहीं लूँगा इस वीडियो में, सीधा चलता हूँ। तो Part 2 में सबसे पहले ये पॉइंट्स है, ये जो समअप होता है कि इस चैप्टर में क्या है। तो पहला है कि stumbled on architecture, stumbled on का मीनिंग दिया हुआ है आपके बुक में, गॉट इन टू बाई चांस है ना, यानी कि बाई चांस जो है आर्किटेक्चर में चले गए, because he knew little French and less German, क्योंकि वो बहुत कम फ्रेंच भी जानते थे और न के बराबर जर्मन भी। सेकेंड पॉइंट है he was off beat even in the pranks that he played on others, है ना। ऑफ बीट होने का मतलब का मीनिंग भी दिया हुआ है, अनयूजुअल और अनकन्वेंशनल, यानी वो जो प्रैंक्स करते थे, प्रैंक्स में बता ही चुका हूँ, उसमें भी वो अनयूजुअल या अनकन्वेंशनल थे। थर्ड पॉइंट है when he found his calling, यहाँ कॉलिंग का मतलब है वर्क और वोकेशन ऑफ his choice, यानी कि अपनी रुचि का जो प्रोफेशन है, there was no looking back, तो एक बार जब आ गए तो फिर उसमें पीछे मुड़ के नहीं देखे। चलिए अब पॉइंट बाय पॉइंट समझते हैं। <clears throat> बी आर आप सबको याद होगा, है ना, बेला राजा, ये इससे पूछ रहे हैं एच सी से, यानी कि हाफिज़ कॉन्ट्रैक्टर से। तो बी आर पूछते हैं how did you get into the field of architecture, कि भाई आप आर्किटेक्चर में कैसे आ गए, आप तो पढ़ाई लिखाई में बिल्कुल नहीं थे, सीनियर सेकेंडरी किसी तरह 50 मार्क्स से आपको याद ही होगा उन्होंने कहा था। <clears throat> तो एच सी कहते हैं कि in the college for architecture nobody who had got below 80 to 85% was allowed to enter, यानी कि आर्किटेक्चर वाले कॉलेज में जिनको 80 या 85% से कम थे उनको किसी को भी एंट्रेंस नहीं मिला, उनको किसी को दाखिला नहीं मिला। I had only 50%, सही बात है, मेरे पास 50% थे, आ, तो इसलिए मतलब समझिए कि नहीं के बराबर ही वो चांस था। देखिए आगे बताते हैं, I wanted to join the army, actually मैं जो है आर्मी ज्वाइन करना चाहता था। I got my admission letter, और इसके लिए मैंने एडमिशन लेटर भी, उसमें प्रवेश पत्र भी मुझे मिल गया था। But my aunt tore it up, लेकिन उन्होंने फाड़ दिया कि भाई आर्मी में बिल्कुल नहीं जाना, हो सकता है अपनी अपनी चॉइस है। Then I decided that I wanted to join the police force, फिर मैंने सोचा कि चलो आ, नहीं तो उसी से मिलता जुलता पुलिस फोर्स ज्वाइन कर लूँगा। लेकिन माई मदर सेड, लेकिन मेरी माँ ने कहा don't join the police force, है ना, कि पुलिस फोर्स मत ज्वाइन करो, जस्ट डू योर ग्रेजुएशन, कि अपना ग्रेजुएशन करो। So I went to Jai Hind college in Bombay, इसलिए मैं अपना जो है बॉम्बे के जय हिंद कॉलेज में एडमिशन ले लिया। माँ की बात मान ली, पिताजी थे नहीं। नेक्स्ट पैरा है कि there I was to either take French और जर्मन, यानी कि एक निश्चित रूप से फॉरेन लैंग्वेज लेना रहा होगा उसमें, तो या तो फ्रेंच लेना था या German. Though I had studied French for 7 years, यानी कि उन्होंने स्कूल लाइफ में ही 7 ईयर्स फ्रेंच पढ़ा था। I did not know seven words of French. तो कहते हैं कि लेकिन मैं तो सात शब्द भी नहीं सीख पाया फ्रेंच का। सो आई टुक जर्मन, इसलिए मैंने जर्मन भाषा ले ली। Then my German teacher died. फिर क्या हुआ, कुछ दिनों बाद यानी कि हाफिज कॉन्ट्रैक्टर के वो जर्मन के टीचर मर गए। The college told me, college ने मुझसे कहा that I could change the college, कि भाई या तो मैं कॉलेज चेंज कर लूँ और टेक फ्रेंच, या फिर फ्रेंच लेना पड़ेगा। Now who would give me admission to another college, भैया मुझे एडमिशन कौन देगा फिफ्टी परसेंट वाले को। I had got admission to Jai Hind by influence, वो जो जय हिंद कॉलेज में मुझे एडमिशन भी मिला था वो इन्फ्लुएंस, इन्फ्लुएंस का मीनिंग भी आपके बुक में दिया हुआ है। An important person recommended him for admission या used his influence to get him admitted, जिसको नॉर्मली कहे तो सिफारिश से या पैरवी से जो किसी का एडमिशन होता है वो हुआ था, तो भैया दूसरे कॉलेज में अब कहाँ से होगा। सो आई थॉट, मैंने सोचा okay I will take French, चलो भाई मैं फ्रेंच ही ले लूँगा। And I started learning French again, फिर से मैं फ्रेंच सीखने लगा। पहले तो मैं सात सालों में सा, सात शब्द भी नहीं सीखे थे। I learn it from my cousin. Actually क्या हुआ कि ये वैसे स्कूल में तो मुझे इंटरेस्ट वगैरह था नहीं, इसलिए मैं अपनी कजिन से, कजिन सिस्टर कह लीजिए, उससे मैं सीखने लगा। She was in architect's wife, she was an architect's wife. वो एक्चुअली एक आर्किटेक्ट के, आर्किटेक्ट आप जानते होंगे ना, और आर्किटेक्चर इसलिए इनका ये भी आर्किटेक्ट हो गया जो हाउस वगैरह के डिज़ाइन लेआउट बनाते हैं, है ना, वो इंजीनियरिंग का एक ब्रांच है। तो उनकी मेरी जो कजिन थी वो वाइफ थी एक आर्किटेक्ट की। I was going to an architect's office to learn French, तो इसलिए मैं जो है वो एक आर्किटेक्ट के ऑफिस में जाता था फ्रेंच सीखने। तो B R will sorry was it then that you decided you wanted to do architecture, तो क्या तब जा कर के आपने डिसाइड किया कि आपको आर्किटेक्चर में जाना है? तो एस सी कहते हैं actually it all happened quite by chance. Actually ये मैं वहाँ जाने से मैं इन्फ्लुएंस नहीं हो गया, ये बाई चांस हो गया। कैसे? तो इन द आर्किटेक्ट्स ऑफिस, उन आर्किटेक्ट के ऑफिस में I saw somebody drawing a window detail, कि मैंने देखा कोई विंडो का डिटेल जो है, खिड़की का डिटेल बना रहा था, यानी मैप बना रहा था, नक्शा बना रहा था। I a window detail is a very advance drawing. Actually क्या है कि विंडो का डिजाइन बनाना बहुत एडवांस ड्राइंग होता है। So I told him that his drawing was wrong, कि मैंने देख लिया और मैंने कहा कि भाई आपका जो है ड्राइंग वो रॉन्ग है, गलत है। That the window he had drawn would not open, कि आपने जो विंडो का डिज़ाइन बनाया वो तो खुलेगा ही नहीं। He then had a bet with me, फिर उन्होंने मुझसे बेट लगाया, शर्त लगाई, bet means. And later he found that indeed, कि सही में बात में उन्होंने पाया कि सही में वास्तव में इंडीड में हिज ड्राइंग वाज रॉन्ग, कि उनका ड्राइंग रॉन्ग था। माई कजिन्स हस्बैंड, यानी कि मेरे कजिन के हस्बैंड यानी बहनोई जीजाजी, वॉज सरप्राइज, ये देखिए सरप्राइज हो गए। He asked me to draw few specific things, फिर उन्होंने मुझसे कहा कि कुछ चीज़ें भाई मुझे ये ये खींच के दिखाओ, ये ड्रॉ करके दिखाओ, विच आई इमीडिएटली डिड, जो मैंने आराम से कर दिया। He asked me to design a house, फिर उन्होंने मुझे एक हाउस बनाने के लिए कहा, and I design a house, मैंने एक हाउस बना दिया। After that he told me to drop everything and join architecture, फिर उन्होंने मुझे कहा कि सब कुछ ड्रॉप कर दो, छोड़ दो और जो है आर्किटेक्चर ज्वाइन कर लो। We went to meet the principal of the college, हम प्रिंसिपल से मिलने गए कॉलेज के। द प्रिंसिपल वार्न मी, लेकिन प्रिंसिपल ने मुझे वार्न किया, यानी उसी कॉलेज में रहा होगा architecture department. I will allow you to take part in the entrance exam, हाँ एग्जाम्स, हाँ कि मैं एंट्रेंस एग्जाम में मैं तुम्हें अलाउ करूँगा एंट्रेंस देने का, but if you don't do well, यदि अच्छे तरीके से उसमें नहीं पास हुए यानी अच्छे मार्क्स नहीं आए, will not allow you to join, तो मैं उसमें ज्वाइन करने का अलाउ नहीं दूंगा आर्किटेक्चर में। चलो कॉलेज में तो मैंने दे दिया था, है ना, वो तो ऊपर मेंशन ही है कि इन्फ्लुएंस से हुआ था। I got an A plus, समझ सकते हैं आप, इन द एंट्रेंस एग्जाम, बहुत बढ़िया मार्क्स आया। And from that day it was a cake walk, और फिर उस दिन से मेरे लिए केक वॉक था। केक वॉक क्या है, आपके बुक में दिया हुआ है, स्मूथ राइड या समथिंग इजी टू अचीव, कि फिर वो आसान हो गया मेरे लिए क्योंकि इंटरेस्ट का भी चीज़ था। I had never made a plan, मैंने कभी कोई प्लान नहीं बनाया, but I knew how something looked like from the top, कि मैं लेकिन ऊपर से कोई चीज़ कैसे दिखता है ये मुझे आइडिया था। I had never known what a section was, कि ये सेक्शन ये सेक्शन, घर का नक्शा जब आप बनवाएंगे ना तो उसमें सेक्शन होते, वो सब मुझे कुछ नहीं पता था। But I knew if you cut a plan, कि आप एक प्लान बना ले, what it would look like, तो कैसा वो दिखेगा। I stood first class first, मैं जब फर्स्ट क्लास में भी फर्स्ट जो है यानी सिक्सटी परसेंट से ऊपर, ऊपर भी सेवेंटी फाइव से ऊपर वाले को फर्स्ट क्लास फर्स्ट कहेंगे थ्रू आउट आफ्टर दैट, है ना, फर्स्ट क्लास में भी मतलब टॉपर कह लीजिए। I believe that all his understanding came from what I use to play and do during school. मुझे लगता है कि ये सारी अंडरस्टैंडिंग जो मुझे आई थी वो जो है मुझे खेलने में और जो मैं करता था स्कूल में उनसे आई थी। I had a friend called Behram Divecha, है ना, तो एक मेरा दोस्त था। We use to have competitions between us for designing forts, guns and ammunitions, ये ना हम लोग डिजाइन वो फोर्ट्स, फोर्ट्स मीन्स किले हो गए, गन आप जानते होंगे, एमिनेशन गोला बारूद उसके, है ना, इन सब का कंपटीशन होता था कि कौन बढ़िया डिजाइन बना लेगा। Each of us would design something in an effort to be different. हम सब जो है वो एक दूसरे से थोड़ा डिफरेंट बनाने की कोशिश करते, बेहतर बनाने की कोशिश करते। In school when I was in the second और थर्ड स्टैंडर्ड, जब मैं स्कूल में सेकेंड या थर्ड स्टैंडर्ड में ही था, यानी सेकेंड या थर्ड क्लास में था, वन ऑफ माई टीचर्स, एक मेरी टीचर थी Mrs Gupta, saw my sketches, उन्होंने मेरे स्केचेस देखा था, एंड टोल्ड मी, और मुझसे कहा था, सी सुनो देखो, you are unless in sorry useless in everything else, है ना, तुम सब कुछ में बेकार हो, but your sketches are good, तुम्हारे स्केचेज बढ़िया है। व्हेन यू ग्रो अप, जब तुम बड़े होना ना, वो सेकंड थर्ड में ही कह दी थी, यू बिकम एन आर्किटेक्ट, तो तुम ना आर्किटेक्ट बनना। I did not know at that time but she was right, उस समय तो मैं नहीं जानता था बट वो सही थी। लेटर, बाद में हालांकि, after I became an architect, जब मैं आर्किटेक्ट बन गया, I went back to meet her, तो फिर मैं उनसे वापस मिलने गया था, एंड टेल हर, उनको बताने गया था कि सचमुच में आपने जो कहा था वही हुआ, मैं आर्किटेक्ट बन गया। बी आर बेला राजा पूछते हैं, why do you think you did not like studies, अच्छा आपको क्यों लगता है कि आपको स्टडीज़ पसंद नहीं थे? Was it because you felt you could not cope, है ना, आ, ऐसा क्यों लगता था कि स्टडीज़ आप क्यों नहीं पसंद करते? क्या आपको लगता था कि आप इसके साथ कोप नहीं कर पाएंगे? कोप मीन्स मैनेज करना या हैंडल करना या, है ना, या डील करना। क्या आप उसके साथ डील नहीं कर सकते एजुकेशन से, या could not deal with the curriculum, या फिर जो करिकुलम है, करिकुलम आप लोग जानते ही होंगे, वैसे मीनिंग में भी दिया हुआ है, स्कूल सब्जेक्ट और प्रेस्क्राइब्ड कोर्सेज ऑफ स्टडीज़, है ना, कि करिकुलम आपके लिए टफ था।
तो इस पर हाफिज़ कॉन्ट्रैक्टर कहता है I was very bad at language. Actually ना मैं लैंग्वेज में बहुत वीक था, भाषा मेरी अच्छी थी नहीं। Science and geography I could deal with, math was very bad. बस मुझे साइंस और जियोग्राफी थोड़ा पसंद था, मैथ तो मेरे लिए बहुत बुरा था। I just was not interested, मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं था। I was studying for the sake of studying, मैं पढ़ रहा था बस पढ़ाई के लिए, है ना, मतलब अपने लिए या कुछ करने के लिए। What they taught me today, उन्होंने आज जो मुझे सिखाया, वुड फॉरगेट आफ्टर टू डेज। जो कोई कुछ भी वो सिखाते, मतलब टीचर लोग, दे टॉट मी टुडे, वो मैं एक दो तीन दिन में भूल जाता। I would not bother because there was no application of mind there to begin with, है ना, क्योंकि वहाँ पर फिर वही है, फिर कोई पढ़ा दिया गया, फिर वो अपना रट लेना है, फिर याद हुआ ठीक नहीं, कोई बात नहीं है। फिर बी आर पूछते हैं, did you think that what they taught in school was boring or did you feel that once you understood the concept of what was being taught you lost interest in the rest of the lesson? यानी उन, वो बी आर पूछते हैं कि did you think, क्या आपको लगता था what they taught, जो कुछ भी वो सिखाते थे इन स्कूल was boring, या तो ये बोरिंग था, और did you feel, या फिर आपको ऐसा महसूस हुआ, आपको ऐसा लगा that once you understood, कि एक बार आप समझ गए the concept of what was being taught, कि जो पढ़ाया जा रहा है यदि उसे आप एक बार समझ लेंगे तो फिर you lost interest in the rest of the lesson, कि भाई उसमें इंटरेस्ट आ गया तो फिर बाकी भूल जाएंगे। इसका जवाब ये देते हैं S C, living in a boarding school is difficult. Actually boarding school में रहना बहुत डिफिकल्ट है, यानी बोर्डिंग स्कूल समझते होंगे हॉस्टल जिसमें हो। We were just living from day to day, है ना, हम तो डे टू डे बस रह रहे थे। Now it is there are so many tests, आजकल तो बहुत सारे टेस्ट होते हैं। बैक देन, लेकिन उस समय व्हेनेवर वी हैड टेस्ट, जब हमारे पास टेस्ट होते थे यानी फाइनल एग्जाम ही होते थे generally, we use to just copy, तो हम नकल कर लेते थे। The teacher thought that we had done our work, है ना, क्यों टीचर को लगता था कि हमने अपना काम खुद किया है। फिर बी आर कहते हैं बेला राजा, there is a contention, contention means होता है तर्क या कहिए ले कॉन्ट्रास्ट या आर्ग्यूमेंट जो भी कहिए। There is a contention that giftedness and learning disabilities go hand in hand, कि भाई कुछ गिफ्टेडनेस है आप में, गिफ्टेडनेस मीन्स आपके बुक में भी दिया हुआ है हैविंग स्पेशल एबिलिटीज़, मतलब आप में कुछ स्पेशल एबिलिटीज़ हो तो फिर आपको लर्निंग नहीं आती। ऐसा होता है कि जो और चीज़ों में तेज होते हैं वो पढ़ाई में कमज़ोर होते हैं। ये दोनों साथ साथ गो हैंड इन हैंड का मतलब साथ साथ चलते हैं। Do you think this applies to you, आपको क्या लगता है आप पर भी ये अप्लाई हुआ था? इस पर एस सी कहते हैं well take some students from my class. देखिए ऐसा आ, हो सकता है मेरे क्लास में कुछ बच, आ, कुछ लड़कों की ले लीजिए जो पढ़ते थे, those who always stood first, जो हमेशा फर्स्ट या सेकंड आते थे, are today doing very ordinary jobs, वे सिंपल जॉब कर रहे हैं। I have come across this situation in so many different places where people tell me that their class toppers are doing very ordinary today. इस पर बी आर भी कहते हैं कि हाँ मैंने मैं मैं भी ऐसे सिचुएशन से कम अक्रॉस, मतलब मेरा सामना हुआ है दिस सिचुएशन, ऐसे सिचुएशन से जब बहुत सारे लोग बहुत सारे प्लेसेस पर लोग कहते हैं कि भाई जो हमारे क्लास का टॉपर था वो सिंपल जॉब कर रहा है। S C in school I think living our lives they are made us street smart, कि लिविंग लाइफ्स जो हम ज़िंदगी जीते हैं स्कूल में वो हमें स्ट्रीट स्मार्ट बनाता है। स्ट्रीट स्मार्ट क्या मतलब क्या हुआ, स्मार्ट बाय डूइंग थिंग्स, Independently by choice rather than force, कि हम वहाँ पर जो अपने चॉइस से सीखते हैं ना वो हमें बेहतर बनाता है। मतलब वो ज़बरदस्ती थोप करके ये सब्जेक्ट ये सब्जेक्ट उससे नहीं। I have learn more by doing, मैंने ज़्यादातर चीज़ें ये जो सीखी है बाय डूइंग सीखा है। What I did on, on my own than what academics would have taught me, मतलब एकेडमिक्स में जो भी सिलेबस में जो भी सीख सिखलाया जाता था उससे मुझे नहीं आया, जो मैं खुद से सीखा वो सब चीज़ें। अब ये डिजाइनिंग वगैरह उसी से ये था। B R that is because the personality and skills were there, वो ऐसा इसलिए कि आप में पर्सनैलिटीज और स्किल्स थे। You were able to find expression in a manner you were comfortable, है ना। तो आपको जो कुछ भी अपना लगा वो कंफर्टेबल हुआ आपने किया with, and you defied every rule, और हाँ आपने सारा रूल भी डिफाई किया। Defy means broke, broke the rule, यानी कि so that nobody would stop you from doing what you needed to do, मतलब उस काम को करने के लिए जो आप खुद से करते थे उसके लिए आपने रूल भी तोड़े। इससे ये हुआ कि आपको उस काम को करने में कोई बाधा नहीं आई। S C I was more interested in other things. Actually क्या है कि मुझे दूसरे चीज़ों में ज़्यादा इंटरेस्ट था। If फॉर एग्जांपल मैं आपको बताऊं, यदि वाइल इन क्लास, यदि मैं क्लास में होता, it started raining outside, यदि क्लास में मैं होता, बैठा होता और बाहर बारिश हो रही होता, I would think of the flowing water, तो मैं क्लास में मेरा ध्यान नहीं जाता, तो मुझे बहते पानी पर ध्यान जाता। And how to build a dam to block it, और कैसे डैम इसके लिए खींचा जाए। I would be thinking about the flow of water, मैं फिर फ्लो ऑफ वाटर कैसे बहता होगा पानी, और विद इन द डैम कि डैम में कितना बहेगा, and how much of water the dam would be able to hold, कि कितना वाटर जो है वो डैम में होगा, कितना अट सकता है उसमें पानी। That was my interest for the day, उस दिन के लिए वो मेरा इंटरेस्ट था। तो बहुत सारी चीज़, जैसा मौसम जैसा परिस्थिति था उसके अनुसार। आपके बुक में राइट साइड में एक पिक्चर दिया हुआ है, लिखा हुआ है complex design by Hafiz contractor, उन्हीं के द्वारा देखिए कितना बेहतरीन ये यूनिक डिज़ाइन इन्होंने बनाया हुआ है। चलिए अगला पैराग्राफ है कि when students lost a button while playing, जैसे कि वो बता रहे हैं और एग्जांपल कि जब कोई स्टूडेंट का बटन टूट जाता प्लेइंग या फाइटिंग में या फिर लड़ाई में, they would come running to me, तो वो दौड़े दौड़े मेरे पास आते, क्यों आए हैं, and I would cut a button for them from chalk, मैं उनके लिए चौक से ना काट के बटन बना देता था यूजिंग ए ब्लेड, एक ब्लेड से। एक्चुअली क्या है कि discipline in the school was very important, school में डिसिप्लिन तो बहुत इंपॉर्टेंट था। No student could afford to have a button missing, कि भाई बिना बटन के कोई बच्चा स्कूल में आ नहीं सकता, तो इसलिए मैं ऐसा कर देता था। The students would get past dinner with a full neat uniform and after that it did not matter. बस डिनर के समय जो है, यानी कि वो हॉस्टल में रहते थे ना बोर्डिंग स्कूल में, तो वहाँ डिनर के समय फुल ये होना चाहिए, बाद का कोई दिक्कत नहीं है, तो चौका ही चल जाता था। बी आर पूछते हैं कमिंग टू द प्रेजेंट, चलिए प्रेजेंट की बात करें, how do you decide as to what kind of structure you want to give a client, कि आप अभी प्रेजेंट टाइम में आप कैसे डिसाइड करते हैं कि आपके क्लाइंट को कैसा स्ट्रक्चर चाहिए, उसके लिए कैसा बनाना है। तो इस पर एस कहते हैं I I look at the client's face, actually क्या है कि मैं क्लाइंट के फेस पे देखता हूँ, हिज क्लोथ्स, उनके कपड़ों को देखता हूँ, द वे ही टॉक्स, जो तरीका उनका बोलने का होता है वो देखता हूँ, एंड प्रोनाउंसेज, उनके उच्चारण वगैरह, इन सब चीज़ों से डिसाइड होता है ना पर्सन किस प्रकार का, द वे ही ईट्स, कैसे वो खाता है, and I would know what his taste would be like, तो मैं समझ जाता हूँ उसके बाद व्यवहार, चाल चलन, खान पान से समझ जाता हूँ अभी किस प्रकार का चाहिए। I can relate to the people in a way That would be comfortable. मैं उन सबको रिलेट करके ऐसा कर लेता हूँ जिससे कि वो कंफर्टेबल फील करेगा। आई स्केच वेरी स्पॉन्टेनियसली। और हाँ एक बात और, मैं जो है स्केचिंग जो कर देता हूँ तो वो स्पॉन्टेनियसली करता हूँ। इसका मतलब होता है सहज तरीके से, यानी कि विदाउट एडवांस प्रिपरेशन, मतलब नॉर्मली मैं कर देता हूँ, नेचुरली कर देता हूँ। On a paper on the spot, उसी समय। That paper I give to my people in the office, और मैं उसको ऑफिस में अपने पीपल को देता हूँ कि मतलब उसका आप फाइनल कर दो। B are you do it instinctively भी, है ना, इंस्टिंक्टिवली यानी कि नेचुरली करते हैं क्या आप, या फिर मतलब कुछ, तो इस पर ये जवाब देते हैं ऐसी कॉल इट इंस्टिंक्ट। हाँ आप इंस्टिंक्ट कह सकते हो, यानी इंस्टिंक्ट का मतलब होता है प्रकृति, यानी कि आप कह लीजिए इनबॉर्न पैटर्न ऑफ बिहेवियर, कि मेरा जन्मजात आप कह सकते हो। कॉल इट अरिथमेटिक, या फिर आप इसे अरिथमेटिक कह लो, वट एवर जो कुछ भी। Now it comes to me like mathematics. अब ये मुझ-, मेरे पास मैथमेटिक्स की तरह आता है, putting design, construction, psychology and sociology together and making a sketch, है ना, from all that is mathematics. ये सब चीज़ों को मिला देता हूँ, कंस्ट्रक्शन को, डिज़ाइन को, साइकोलॉजी के मन में क्या मतलब मनोविज्ञान है, सोशियोलॉजी क्या सामाजिक उसका ये है, और इन सबको मिला करके और जस्ट एक मैथमेटिक्स बन जाता है। तो अब इस पर ऑथर की राय है, इसमें राय है कि here we almost come to a full circle where Mister Contractor has derived his own interpretation of mathematics. यहाँ पर हम आए हैं मिस्टर कॉन्ट्रैक्टर के जो इंटरप्रिटेशन है, जो उनका ये डिस्क्रिप्शन है मैथमेटिक्स के बारे में, उसके बारे में। Taking it from a subject he hated, कि एज ए सब्जेक्ट मैथमेटिक्स को वो हेट करते थे, है ना, to a subject he now loves dealing with, और लेकिन उस सब्जेक्ट के साथ आज डील करने में इनको इंटरेस्ट आता है। यही मैथमेटिक्स में ज़्यादातर स्टूडेंट्स के साथ होता है, इसलिए बहुत ही ये डिडैक्टिक चैप्टर था, यानी शिक्षाप्रद चैप्टर था, आपको भी इससे सीखना चाहिए। अब ये नहीं है कि पढ़ाई लिखाई छोड़ के दूसरे कामों में, बट आपका जो इंटरेस्ट है उसको भी मत, आज समझदार हो गए गार्जियन, आज आप कहेंगे कि मेरा इंटरेस्ट इसमें है तो निश्चित रूप से आपको उसमें कोऑपरेट किया जाएगा, और नहीं तो आपके लिए आज बहुत सारे उसके लिए नेट वगैरह पे, इंटरनेट वगैरह पे घर बैठे भी आपको बहुत सारी व्यवस्थाएँ हैं, जिस प्रकार से आप घर बैठे इस चैप्टर को पढ़ रहे हैं। चलिए उम्मीद करता हूँ आपको इससे सीख भी मिली होगी। कैसा लगा मेरा वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएं, और लाइक करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। हो सके तो अपने फ्रेंड्स को शेयर करें, और हाँ, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल में ऑल को प्रेस कर दें, जिससे हमारे आने वाले वीडियोस आपको स-, आसानी से मिल सके। और पहले जो वीडियोस इस बुक के, It So Happened के और हनी ड्यू के जो मैंने अपलोड कर दिए हैं, वो भी आपको खोजने में सहूलियत हो सब्सक्रिप्शन के बाद। Thanks for watching, have a very very nice day.